हेलो फ्रेंड्स स्वागता आप सभी का पिके स्मार्जी के यूटूब चेनल पर सभी को नमसकार, राम राम और बहुत सार पैर देखे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिसकेशन करेंगे पंच वर्षी योजनाओं के बारे में 1951 से लेकर 2017 तक जितने भी पंच वर्षी योजना हुई है उन सभी का डिसकेशन हम इस वीडियो में करने वाले है वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि लगबग एक्जाम में यासी एक कुशन जरूर पूछा जाएगा तो आप वीडियो को कंप्लेट देखेगा अंति तक और इस वीडियो में हम डिसकेशन करेंगे कौन सी पंच वर्षी योजना का क्या मोडल रहा उसका अउद्देश ये क्या था उसके प्रमुह कारिये क्या-क्या थे कौन सी 500 वर्ष योजना में क्या ना लगाया गया और योजना उकास की अउद्धी क्या रही तो इन सभी पॉइंट्स को हम इस वीडियो में अच्छे से समझेंगे वीडियो के अंत में आपको एक प्रिवेस कुशन का टेस्ट मिलेगा जिससे आपको अंददर लग जाएगा कि 500 वर्ष योजना उसे एकजाम में कैसे कुशन पूशिजाते हैं तो आप बनने रहे वीडियो के अंत तक और जो भी फ्रेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकम प्रेस कर लीजिए तो जलिए अब स्टार्ट करते हैं सेशन को देखे दोस्तों सबसे पहले आप इस टेबल को समझते हैं इस टेबल को देखे आप यहां से भी एक उसन पूटप हो सकता है सबसे पहले आप देखिए पंचवर्षी योजना है शुरू हुई 1951 से 2017 तक चली टोटल 12 पंचवर्षी योजना है हमारी एक एक पंचवर्षी योजना को अच्छे समझेंगे पहली पंचवर्षी योजना 1991 में शुरू हुई 1956 तक चली और तीसरा योजना आउकास रहा 1990 से 1902 मत तक, ये भी दो साल का रहा, अब इसको याद कैसे करेंगे, 1966 है, इन तिनों को आप याद कर लीजिए, उसके बाद में सभी पंचवर्स योजनाओ का वर्स आपको अच्छे से याद हो जाएगा, इसको कैसे याद करेंगे, 1966 में आप से 1902 मत तक, तो ऐसे आपको याद दिखना है, जदि आपको तिनों आउकास याद हो जाते हैं, तो उसके बाद आपको सभी पंचवर्स योजनाओ याद हो जाएगी, क्योंकि पंचवर्स योजनाओ हमेशा 5 साल के इंतराल पर चलती हैं, जिससे आपको सभी में 5-5 वर्स एड करते जाना है, और अब सभी आपको याद हो जाएगी, ये तीन आउकास आप याद रखलीजी बस, अब देखें, स्टार्टिंग की तीनों योजने हैं, पहली, दूसरी और तीसरी, इनको तो याद करने की जरूत नहीं, 1901 में सुरू हुई, और 5 एड कर हो याद जो जाएगी, बस आपको याद रखनी है, कि योजना आउकास कब कब रहा, जो मिने आपको बता दिया, बार आड करोगे तो नेक्स्ट, योजना आउकास आजाएगा आपका, चलिए अब सुरू करते हैं, देखें दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं, योजना आयोग को, परंचुवर्शी योजनाउग को लागू करने के लिए, योजना आयोग का गठन किया गया, उसके बाद बार आड करें, योजना आयोग को लागू करें, और उनको सही डंग से देखने के लिए, वो किसकी देख रेक में लागू होगी, या किसकी देख रेक में उनको चलाय जाएगा, तो उसके लिए National Development Council राष्टी विकास परिशिद का गठन किया गया, इसका गठन ने 6 अगेस्ट तुनिस सो बावन को किया गया, और इसका प्रमुक उदिशे क्या था, योजना आयोग दुवारा लागू की गई, पंचवर्शी योजना को ठीक तरह से संचालित करने के लिए, राष्टी हो रहा है या नई हो रहा, काँ पर इसकी कमी है, काँ पर विकास जदा हो रहा, काँ पर कम हो रहा, उसके लिए राष्ट्र विकास परिशिद का गठन किया गया, आगे देखिए आप, अब देखिए यह है पहली पंचवर्शी योजना, इसकी अउद्धी है 1951 से 1956 तक, पहली पंचवर्शी योजना का मोडल था, हेराडोमर मोडल, इस पर यह आदरित ही, यह कुशन एक्जम में पूछा गया, important है, याद रख लिजे, पहली पंचवर्शी योजना, और दूसरी पंचवर्शी योजना का मोडल ही, एक्जम में कई बार पूछा गया है, तो उन और कर्शी के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्या होता है सिसाई पर्योजना ही। और कर्शी के लिए सिचाई पर्योजना जरूरी होंगी तो भागरनागर पर्योजना दामोदन अधिकाटी पर्योजना और व्यास पर्योजना पहले पंचवर्शी पर्योजना के दुरहने का निर्माण किया गया। पहले उद्धोगों की स्ताफना करने पड़ेगी तो कौन-कौन से उद्धोग पहले दूसरी पंचवर्शी पर्योजना के दुरहन बनाए गए वो देख लीजिए। इनमें अन्नेक मैतवपन उद्धोग जैसे दुर्गा, दुर्गपूर, बिलाई, राउर केला के इस्पात कारखाने इस्ताफित किये गए। दुर्गपूर, बिलाई, राउर केला के इस्ताफित किये गए। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए। इसके साथ में कर्सी भी लिया गया है और उद्गो का विकास भी लिया गया है। फोकस कीजिए आप, 1961 से 1906 तक इसकी एउदी थी, तो 1962 में भारत चीन यूद रुआ, 1965 में भारत पाकिस्तान यूद रुआ, और 1966 में अकाल पड़ गया, जिससे सबसे ऐस अपल योजना रही है, तो यह आपको याद रखना है, नेक्ट देखिए, नेक्ट आगया योजना उकास, तीसरी पंचवर्षी योजना के बाद में योजना उकास आथा है, 1966 से 1909 तक, तीन साल का योजना उकास रहा, इसमें पंचवर्षी योजना ही चलाए गई, लेकिन वार्षिक पंचवर्षी योजना चलाए गई, ठीक है, तो यह आपको पता रखना है। वार्षिक पंचवर्षी जोना सबसे पहले आई 1906-1993 तक 3 साल के लिए। फिर 1906 में 12 एड़ करेंगे तो 1908 आजाएगा। ठीक है। दूसरा योजना उकास 1908 में रहा। उसमें 12 एड़ करेंगे तो 1909 आजाएगा। 1990 से 1902 में तक 3 आउकास रहा। तो यह आपको याद रखना है। तेसरी पंचवर्षी जोजना के अंदरगत विपल होने के कारण इसे रोक दिया गया। और तीन वर्षों के अवदी के लिए वार्षिक जोजना चलाई गयी। तो यह आपको पता रखना है। इसी कारण योजना उकास लिया गया था क्योंकि भारत की GDP गिर चुकी थी और उसको वापस उठाने के लिए वापस पत्री पर लाने के लिए वार्षिक पंचवर्षी जोजना चलाई गयी। चार साल की थी। तो यह आपको आग्या बताती है। आता निर्बरता कौन सी पंचवर्षी जोजना का उद्देश है था तो आपका आणसर होना रही चोत्ती पंचवर्षी जोजना ठीक है। इस योजना में भार्षी कर्शी वर्षी जोजना रही तो वो रही चोत्ती पंचवर्षी जोजना रही तीसरी ठीक है। दोनों को आप याद रख लीजी नेक्स्ट इसके परमुकार्य देखिए 14 बेंको का राष्टे करण हुआ और इसरो की स्थापना की गई ये कुशन भी पुछा गया है 14 बेंको का राष्टे करण कौन सी पंचवर्षी जोना के दोरान हुआ तो ये वहा चोती पंचवर्षी जोना के दोरान इसरो की स्थापना कौन सी पंचवर्षी जोना के दोरान हुई तो ये भी चोती पंचवर्षी जोना के दोरान ठीक है तो इन दोनों को आप याद अख लीजी नेक्स्ट आती है पांचवी पंचवर्षी जोना पांचवी पंचवर सी उजना की अवदी थी 1934 से 1910 तक मैंने बताया है सभी पंचवर सी उजना ये पांचवर सी उजना की अंतराल पर चलती है लेकिन पांचवी पंचवर सी उजना ही एशी है जो केवल 4 साल तक चली थी क्यों चली थी? क्यों कि 1934-1938 तक इंद्रा गांदी थी परदानमंत्री कौन थी? इंद्रा गांदी 1934-1938 तक इंद्रा गांदी परदानमंत्री थी तो 4 साल के बाद इंद्रा गांदी की सरकार गिर जाती है और उसके बाद में जंता पाट्टे की सरकार आती है जिसमें परजानमंतरी मुराजित दिशाई बने और उन्होंने पंचवर्शी उजना को बंद करके वार्शिक पंचवर्शी उजना है शुरू की इसलिए ये 4 साल तक ये चलपाई पंचवर्शी उजना ठीक है पंचवी तो ये आपको याद रखना है पंचवी ही एकमातरी उजना है जो 4 साल तक चली ठीक है और सबी 5 पंचवर्शी उजना है तो वो देगा पांचवी पंचवर्षी उजना में याद करना है नेक्ट देखिए पर्मुकारिय पहली बार गरीबी हटाओ का नारा दिया गया यह पहली युजना थी जो केवल 4 साली चली मैंने आपको बता दिया गरीबी हटाओ का नारा इसको भी आप याद रखना है बूत्सा जाता है एक्जाम में कि गरीबी हटाओ का नारा कौन ची पंचवर्षी उजना में दिया गया तो यह दिया गया पांचवी पंचवर्षी उजना में ठीक है नेक्ट देखिए दूसरा योजना अवकास आ गया अब दूसरा योजना अवकास रहा 1988 से अश्ची तक दो साल का क्योंकि पहला था 1966 से 1999 तक तो इसमें चासर में 12 आड़ करोगे 1988 आ जाएगा मौराजित दिशाई के नितेदों वाली सरकार ने पंचवर्षी उजना को बंद करके वार्षी के उजना चलाई जो मैंने आपको बता दिया और ये कैवल 2 साल ही चल पाई क्योंकि 2 साल के बाद में वापस इंद्रा गांदी के सरकार आ जाती है और 6 पंचवर्षी उजना शुरू हो जाती है अब देखी यह है 6-5 वर्षी जोजना इसकी अवदी रही 1980 से 25 तक इसका उदेशय गरीबी उनमुलन इंद्रा गांदी की पांच्वी जो पंचवर्षी जोजना चलाए थी इंद्रा गांदी ने उसका भी यही उदेशय था गरीबी उनमुलन तो इसके बाद मुराजी दशा नबार की फुल फॉरम की बाद करेंड़ नबार की बेंग करसी पर अधरत जो देना होता है वह बाद करता। नेक्ष्ट देखिए, नेक्ष्ट है सातवी पंसवर्स योजना, इसकी अवदी रही 1985 से 1990 तक, उद्देशे रोजगार, सिक्सा तथा जन सुआस्ता का विकास, ये भी इंपोर्टेंट है, ये उद्देशे भी पुछा गया है, कि रोजगार, सिक्सा तथा जन सुआस्ता का विकास कौन सी पंसवर्षी युजणा का उद्देशे था तो ये था सातवी पंसवर्षी युजणा का ठीक है पर मुकारिये गरीबी की माप सबसे पहले इस युजणा के दुरान लकडवाल समयती दुरा हुई थी अब इसको समझे लकडवाल समयती अब देखो पंसवर्षी युजणा चला दी तो कहाँ पर कौन ज़दा गरीब है कौन ज़दा अमीर है इसको देखने के लिए लकडवाल समयती बनाई गई जिसका उद्देशे था गरीबी की माप करना लकडवाल समयती क्यों बनाई गई कौन ज़दा पंसवर्षी युजणा में बनाई गई तो यह बनाई गई गई बोधन काम तथा उतपाधन का नारा कोन ज़दा पंसवर्षी युजणा में दिया गया याद करना है नेक देखिए ए 1990 से 1992 में के दुरान भारत आर्थिकी संकट से जूज रहा था इस करण वार्षिक उजना चलाई गई 1908 से 1908 तक दूसरा योजना उकास था 1908 में प्रश बारा करोगे तो 1990 जाए 1990 से 1902 तक तीसरा योजना उकास रहा जिसमें वार्षिक पंचवर्षिक उजना चलाई गई आगे देखे तीसरा योजना उकास 1990 से 1902 के दूरान भारत आथिक संकट से जूज रहा था इस करण वार्षिक उजना चलाई गई ठीक है आटवी पंचवर्षिक उजना देखे इसके अउद्धी 1990 से 1902 से 1997 तक 1997 कले लिए ना इसको उद्धे मानना उस इंसादिर के साथ मानना उस इंसादिर के साथ विकास कौन से पंचवर्षि उजना है उद्धे था इसके पर्मु कारे इस काल में 1990 के सुरू आध की गई ये क्रमु कारे में परदान मंतरी रोजगार उजना moment recon शुरुआत कौन सी पंचवर्ष योजना में की गई, तो ये कारे काल पर फोकस कीजिए आप 1902 में से 97 की बीच में आता है 1903 में, इसलिए 1903 में परदान मंतरी रोजगार योजना शुरू की गई, इसको आप याद रख लिजी, नेक्ट देखिए, नोवी पंचवर्ष योज कहीं बरेश्ट सारी कारण पैसा बरबात नहीं हो रहा है, तो उसके लिए नयापरून वीतरन और सम्मानता के साथ विकास के लिए का उद्यशे, नोवी पंचवर्ष योजना का रखा गया, इस उद्यशे को आप याद रख लिजी, दसवी पंचवर्ष योजना देखिए दसवी पंचवर्ष योजना का अवदी काल रहा, 2002 से 2007 ठीक है, उद्यशे गरीबी और बेरोजगार को समात्त करना इसका उद्यशे था, अगले 10 वर्षों में पर्ति व्यक्ति आए दुगुनी करना, ये इंपोर्टेंट है, अगले 10 वर्षों में पर्ति व्यक्ति आए द दसवी पंचवर्ष योजना का उद्यशे था, कि 10 वर्षों में पर्ति व्यक्ति आए को दुगुना करना, नेक्ट है 11 वर्ष योजना, इसका अवदी काल रहा, 2007 से 2012 तक, उद्यशे तीवर्तम एउं समावेशी विकास, इस उद्यशे को आप याद लेजी, पूछ सकता है तीवर्तम एउं समावेशी विकास, कौन सी पंचवर्ष योजना का उद्यशे था, तो ये था 11 वे पंचवर्ष योजना, ठीक है, अब 2012 में समावत हुई, 12 वे पंचवर्ष योजना भी 2012 में स्टाट हो जाएगी, तो 12 वे पंचवर्ष योजना, 2012 में, ये तो आपको वे ये कुशन पुछा गया है कि तिवरता और समाव इसी विकास कशाद सत्रत विकास ये कौन सी पंचवर सी जोजना का उदेशे रहा है तो ये रहा है बारव पंचवर सी जोजना गया है important है एगदा में पुछा भी गया है तो friends ये थी हमारे आज की पंसवर्षी योजना है अब हम देखेंगे previous questions previous questions देखेंगे केसे question यहां से पुछे गई है उस तरह से आपको याद करना है ठीक है तो हमारा पहला question है भारत की योजना आयोग और देखेंगे एक उत्तिय राष्ट्र विकास प्रिश्द की अनुसार next question है भारत की पर्थम पंसवर्षी योजना कब शुरू ही तो यह हुई 1901 में इसको तो आप याद कर लिजिए next question है भारत की पर्थम पंसवर्षी योजना भारत की पंसवर्षी योजना का पर्मुख लगसे क्या था तो मैंने बताया सबसे पहले कर्शी का विकास यह पर्थम पंसवर्षी योजना का उद्धे से रखा गया था उद्धुकों का विकास यह दूसरी पंसवर्षी योजना का उद्धे से था next देखिए next 5 का question है किस पंचवर्शी जोजना के दुरान भारत ने गरीबी हिटाव का नारा दिया मैंने काना question पुछा गया है जो परिवेश एक्जामस में पुछे गए है वह question मैंने इसमें add किये है तो गरीब हिटाव का नारा पांचवी पंचवर्शी जोजना के दुरान दिया गया D option correct हो जाएगा किस पंचवर्शी जोजना के दुरान भारत ने मिशिर्ट अर्थ विवस्ता चुनी थी तो यह चुनी थी दूसरी पंचवर्शी जोजना के दुरान ठीक है 1966 से 1999 ठीक है तो पहला योजना अउकासता नेक्ट देखिए जोहर जोहर रोजगार योजना खालिस्तान के दुरान शुरू की गई थी तो फ्रेंट जोहर रोजगार योजना 7 वी पंसवाजना के दुरान सुरू की गई थी ये भी आपको याद रहना है next question देखिए खालिस्तान की बीच तीन वार्षी योजना ये लागू की गई तो मैंने बताया पहला जो योजना वार्षी योजना ये चलाई गई एक एक साल के अंतराल पर तो ये तो आपको याद एकना है next देखिए next और आखरी कुशन है तो ये थे आज के मारे important question उमीद करता हूँ आपको session पसंदाया होगा comment करके जरूर बताये कि आपको session कैसा लगा और योदि आपको session पसंदाया तो like कर दीजिए और अपने सबी दोस्तों के साथ share भी कर दीजिए तो चलिए मिलते है next वीडियो में तब तक के लिए जै हिंदे